तो मैं इसे नवंबर के लास्ट में लगाई थी। अब ये तैयार है।
Hello guys welcome to Geeta's kitchen garden. तो मित्रों, आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे कि कैसे आप गाजर की अच्छी फ़सल अपने roofgarden पर लगा सकते हैं। सॉइल मिक्स क्या रखें, अच्छी क्वालिटी के सीड कहाँ से लाएँ, वाटर टेक्निक क्या होनी चाहिए और इसकी केयर से रिलेटेड कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे। तो let's start first segment. Video start करने से पहले please subscribe to our channel and click the bell icon. तो मित्रों, फर्स्ट सेगमेंट स्टार्ट करने से पहले हम आपके साथ एक बेस्ट प्रैक्टिस शेयर कर रहे हैं। जो प्लेन मिट्टी हम अपने सॉइल मिक्स में यूज करते हैं, उसे हम यूज करने से पहले प्रॉपर छन्नी से छान लेते हैं ताकि उसमें बड़े कंकड़ और, और जो भी उसमें पत्थर हो वो कम्प्लीटली रिमूव हो जाए। तो मित्रों, जैसा कि आप देख सकते हैं गाजर के बीज, मित्रों ये देसी गाजर के बीज हैं। अब इनकी बुआई गीता जी स्टार्ट कर रही हैं। कुछ मित्रों हम बीज अपनी क्यारी में लगाएँगे, कुछ हम सीमेंटेड पॉट्स में लगाएँगे और कुछ हम पॉली बैग्स में लगाएँगे। तो आप जैसा कि देख सकते हैं गीता जी क्यारी में लगा रही हैं। तो मित्रों, बीज हम दिल्ली के बर्फ खाना एरिया से लेके आए हैं जो कि पुल बंकश मेट्रो स्टेशन के पास है। वहां आपको काफ़ी बीज के शॉप्स मिल जाएंगे। तो मित्रों, अब हम आपको बता दें कि हमने इसमें सॉइल मिक्स का क्या कॉम्पोजिशन रखा है। तो मित्रों, हमने पाँच किलो मिट्टी, पाँच किलो सैंड, ढाई किलो बर्मी कंपोस्ट, एक किलो पत्ते की खाद, एक किलो नीम की खली, दस ग्राम चूना, दस ग्राम काली मिर्च और मित्रों बीस ग्राम हल्दी का यूज किया है। तो मित्रों, बुआई कंप्लीट हो चुकी है। अब गीता जी इनमें पानी डाल रही हैं। तो मित्रों, अभी मिट्टी काफ़ी ड्राई थी तो इसलिए हम इसमें पानी डाल रहे हैं। बाकी इसके बाद जब भी आपको लगे कि मिट्टी में मॉइस्चर कम है तब आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो मित्रों, ये है करीबन डेढ़ से दो महीने बाद का व्यू। हमारे मैक्सिमम गाजर हार्वेस्ट के लिए रेडी हो चुके हैं। ये है क्यारी का व्यू, बहुत ही शानदार। और ये है पॉली बैग का व्यू, ये ये देखिए बहुत ही शानदार। तो मित्रों, हमने बीज कुछ गैप दे दे के लगाए थे, सारे ही बीज एक साथ नहीं लगा दिए थे ताकि उसकी फ्रूटिंग भी गैप में हो। तो ये देखिए कुछ हमारे पॉट्स में भी हैं, बहुत ही शानदार।
बाप रे बाप, क्या निकला है।
तो मित्रों, हमारा हार्वेस्ट का सेगमेंट स्टार्ट हो गया है और आप देख सकते हैं गीता जी हमारी क्यारी में से कुछ गाजर हार्वेस्ट कर रही हैं। ये देखिए बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिले हैं। तो मित्रों, अब हम थोड़ा आपको अपनी क्यारी का लुक दिखा दें। ये देखिए बहुत ही शानदार। और मित्रों, हमने कुछ सीमेंटेड पॉट्स में भी लगाए थे गाजर, आप देख सकते हैं उसमें से भी गीता जी हार्वेस्ट कर रही हैं। ये देखिए बहुत ही शानदार मिले हैं रिजल्ट। तो मित्रों, मैं आपको बता दूं कि ये हमने फुल्ली ऑर्गेनिक वे से उगाया है। हमने इसमें किसी भी तरह का कोई पेस्टिसाइड्स यूज नहीं किया है।
तो मित्रों इसकी केयर से रिलेटेड एक टिप है। ये देखिए बहुत ही शानदार रिजल्ट। तो मित्रों इसकी केयर से रिलेटेड एक टिप है कि इससे ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती। जब आपको लगे कि आपकी मिट्टी ड्राई हो चुकी है तब आप इसमें स्प्रिंकल वाटर दे, रिजल्ट बहुत बेहतरीन मिलेंगे। तो मित्रों लास्ट सेगमेंट में हमारे साथ बिल्कुल आप बने रहें, क्योंकि लास्ट सेगमेंट में हमारे साथ गीता जी होंगी और वो इसकी अच्छी ग्रोथ से रिलेटेड कुछ टिप्स हमारे साथ शेयर करेंगी। सो मित्रों ये है आफ्टर हार्वेस्ट लुक। ये देखिए काफ़ी सारी, ये देखिए अब इनको हमने पानी से धो लिया है। इसमें एक शलगम भी लगाई थी, वो भी है बीच में। ये देखिए बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिले हैं। और गीता जी थोड़ा बताएं ये ये पॉली बैग के बारे में। आपने ये पॉली बैग भी बहुत शानदार गाजर लगा रखा है।
हाँ, ये कम से कम बारह इंच की है, दस से बारह इंच की है ये।
हम्म
तो गाजर के लिए कम से कम या कोई भी कंद वाले फल फूल जो भी है, फल या सब्जी की जो भी आप कंद वाले जैसे जड़ के मिट्टी के नीचे जो भी उगती है उसके लिए कम से कम दस इंच की तो चाहिए चाहिए।
हम्म
Grow bag है, गमले हैं या कोई भी पॉट है आपके पास, वो आप ले सकते
बहुत ही शानदार, बहुत। और गीता जी थोड़ा इसके सॉइल को, आ, इसका जो सॉइल कॉम्पोजिशन है उसके बारे में बताएं जरा लोगों को, क्या सॉइल कॉम्पोजिशन रखा है आपने?
इसमें मैंने पाँच किलो मिट्टी और पाँच किलो रेता, ढाई किलो बर्मी compost, ढाई किलो बर्मी compost रखा है और एक किलो नीम की खली, एक किलो पत्ते की खाद, बीस ग्राम हल्दी, दस ग्राम काली मिर्च, दस ग्राम चूना और दस ग्राम टाइकोडर्मा रखा है, जो कि एंटी फंगस होता है कि जो मिट्टी में कोई भी हमारे फंगस हो, कुछ भी हो, कीटाणु हो, वो उससे उसको ठीक कर दे, मतलब डैमेज कर दे।
हम्म हम्म हाँ जी, तो और गीता जी आपने ये सैंड की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखी है, उसका क्या है रीजन?
उसका रीजन यही है कि हम जैसे हम मिट्टी में भुरभुरापन होने के लिए, देखिए मेरी मिट्टी कितनी भुरभुरा है, इसमें रेता और मिट्टी बराबर मात्रा में इसलिए डाला हुआ है कि मिट्टी कम से कम हल्की होनी चाहिए, भुरभुरी होनी चाहिए, जिससे जो भी ये फल नीचे जो जमीन के नीचे बैठती है उसको स्पेस मिले अच्छी ग्रोथ होने के लिए, इसलिए।
हम्म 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 बहुत ही शानदार। हम्म और गीता जी थोड़ा इसकी आ, इसकी ना केयर से रिलेटेड कुछ टिप्स दीजिए हमारे व्यूवर्स को।
इसमें मैंने यही कि हर पंद्रह दिन पे मिट्टी चढ़ाती हूँ, जिसमें ये सारे जो मैंने अभी बताया है वो हर चीज होता है। पाँच पाँच परसेंट चढ़ाती हूँ हर पे, और इसमें ज़्यादा देख रेख की ऐसी ज़रूरत नहीं होती है। जैसे आप सूख जाए लड्डू, जैसे जैसे लड्डू बन रहा है तो हम इसमें पानी नहीं अभी डालेंगे हम। और जैसे भुरभुरी जब सूखी हो जाए, रेता की तरह दिखने लगे, तभी हम इसमें पानी डालते हैं। ऐसे इसमें कोई खास देख रेख की ज़रूरत है नहीं। लगाते समय ही आप अच्छा से आराम से क्यारी बना के एक एक करके डाल के छोटी तीन इतनी इतनी गढ़ाई करके आप बीज डालोगे तो सबसे ज़्यादा अच्छे ग्रोथ वाली गाजर निकलेगी।
शुक्रिया गीता जी। तो मित्रों वीडियो कंप्लीट हो चुकी है और हमने आपके साथ कंप्लीट इंफॉर्मेशन शेयर करी कि कैसे गाजर आप अपने roof garden पर लगाएँ, बीज कहाँ से लाएँ, मिट्टी का मिक्सचर क्या रखें, पॉट का साइज क्या होना चाहिए और इसकी केयर से रिलेटेड कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करी। तो मित्रों in the end I would request please like and share the video and please do subscribe the channel. Thanks.